हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। इसके पहले का वीडियो आप लोगों ने जरूर देखा होगा, जहां पर मैंने आप लोगों को बताया कि कैसे इंडिया के डेवलपमेंट को कोई रोक नहीं सकता। हाँ, थोड़ा 19-20 होता रहेगा, जियोपॉलिटिकली चीज़ें चलती रहेगी, राइट। बट येस, अगर आप आने वाले 10 साल की बात करो, 15 साल की बात करो, 20 साल की बात करो, तो जो सबसे बेस्ट परफॉर्मिंग कंट्री अगर कोई रहेगी उसमें नंबर 1 पोजीशन इंडिया का ही रहने वाला है, राइट। सो डेफिनेटली इंडिया की जो ग्रोथ है उसमें हर कोई सेक्टर पार्टिसिपेट करेगा ही करेगा। एंड उसी चीज़ को अगर पकड़कर हम लोग कुछ शेयर्स को स्टडी करने की कोशिश करें, देखिए हर एक सेक्टर पार्टिसिपेट करने वाला है, ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ एक दो ही सेक्टर पार्टिसिपेट करेंगे, बिल्कुल भी नहीं। अगर आपको बहुत आगे जाना है, अगर आपको दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनना है, सो हर एक सेक्टर ने अपना अपना काम करना इंपॉर्टेंट होता है। जैसे कि अगर आपको वर्ल्ड कप मारना है तो डेफिनेटली ऐसा नहीं हो सकता कि आपकी सिर्फ बैटिंग अच्छी होनी चाहिए या फिर आपकी सिर्फ बॉलिंग अच्छी होनी चाहिए, राइट। सब कुछ अच्छा होना चाहिए, बैटिंग, बॉलिंग, फील्डिंग, हर चीज़ में। तो वैसे ही इंडिया की भी अगर हम लोग बात करें दोस्तों, आने वाली ग्रोथ स्टोरी की बात करें तो हर एक सेक्टर का अपना अपना योगदान रहने वाला है। पर येस, एक ऐसा सेक्टर है दोस्तों जो कि हम कह सकते हैं कि उसका कंट्रीब्यूशन सबसे ज़्यादा हो सकता है, एंड वो सेक्टर को हम लोग बिल्कुल डिनाई नहीं कर सकते, बिकॉज उसके बिना आगे बढ़ना बहुत ही मुश्किल होने वाला है, राइट। जैसे कि अगर हम लोग बात करें कौन से सेक्टर की मैं बात कर रहा हूँ, तो infra सेक्टर की मैं बात कर रहा हूँ। यस, Infrastructure. सो दोस्तों ये जो सेक्टर है आप सभी लोग चाहो तो चेक कर सकते हो, जितने भी डेवलप नेशंस है, कंट्रीज है, उनका Infrastructure बहुत ही फैंटेस्टिक है। Infrastructure में क्या-क्या आता है कि आपके रोड एकदम फैंटेस्टिक होने चाहिए, उसी के साथ-साथ ब्रिज फैंटेस्टिक होने चाहिए। मतलब बेसिकली एक जगह से दूसरे जगह अगर आपको जाना है, point A to point B, one city to another city, one state to another state, उसके बीच में मान लीजिए कि सड़क ही खराब है, तो आप समझ सकते हो ना कि 2 घंटे का रास्ता आपको 4 घंटे में पड़ जाएगा। और इतना स्लो अगर होना लग गया तो डेवलपमेंट कैसे होगी। तो इसीलिए सरकार को भी पता है कि अगर हमें आगे बढ़ना है तो infra के ऊपर बहुत ज़्यादा खर्चा करना पड़ेगा और इसको सुधारना पड़ेगा। एंड इसीलिए अगर आप चेक भी करते हो कि अभी का बजट की बात करें या फिर इसके पहले की बजट की बात करें तो सरकार capital expenditure बहुत ज़्यादा इंक्रीज करते ही जा रही है। इस वक्त की भी बात करें तो 37.4% increase in capital expenditure which is 10 lakh crore, ये 23-24 की बात हम लोग को देखने को मिली है। एंड आने वाले समय में और भी होने वाला है, क्योंकि इसके बिना तो आगे बढ़ना पॉसिबल नहीं है ना, राइट। अ, इसी के ऊपर फोकस नहीं दिया तो फिर क्या फ़ायदा, एक जगह से दूसरे जगह पे जाने के लिए कितना टाइम वेस्ट हो जाएगा, राइट। तो ये सब कुछ स्मूथ होना चाहिए एंड जितना स्मूथ हो जाएगा उतना ही वो लैगिंग टाइम कम हो जाएगा, उतना ही प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। सो Infrastructure इस सेक्टर को हम लोग डिनाई नहीं कर सकते। पर जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला है कि ये जो सेक्टर है ना दोस्तों, इसमें एक बहुत बड़ा बट भी आ जाता है। मैं सारी चीज़ों को कवर करता हूँ, आप सभी लोगों को पता है मेरा काम आप लोगों को सिखाना है, ना कि रिकमेंडेशन देना।
उसमें बट क्या है दोस्तों कि यस, Infrastructure ये जो सेक्टर है उसमें मार्जिन का बहुत इशू होता है। मार्जिन का इशू मतलब बेसिकली अगर मैं आसान भाषा में बोलूँ तो ये बहुत ही खर्चीला सेक्टर है, बहुत ज़्यादा पैसा चाहिए आपके पास तभी जाके आप प्रॉफिट निकाल सकते हो। मतलब पहले पैसे लगाने पड़ते हैं, मतलब सीमेंट लगाओ, उसके बाद स्टील का इन्वेस्टमेंट करो, ये करो वो करो, इधर से सब कुछ करने के बाद मान लीजिए कि अगर आप 100 का खर्चा करोगे और 120 में बेचोगे तब जाके आपको 20 का मुनाफा होगा। ये सिंपल सा गणित होता है। बट इसमें प्रॉब्लम क्या होती है पता है आपको, कि ये जो 100 का हम लोग एस्टिमेशन लेकर चल रहे हैं ना कि इतना खर्चा होगा, कॉस्ट लगेगा, ये कमोडिटीज से रिलेटेड जुड़ा हुआ सेक्टर है। एंड कमोडिटीज़ के दाम आपको पता है बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होते हैं। एंड बोलने के लिए हम दोनों साइड की बातें बोलते हैं कि प्लस माइनस होता है, बट एक्चुअल में देखा गया तो इसमें ज़्यादा प्राइस हम लोग को इन्फ्लेट ही होते हुए देखने को मिल जाता है, बढ़ते हुए देखने को मिल जाता है। सो कल के दिन ये जो कैलकुलेशन अगर कोई बैठ जाता है कि 100 के बदले 120 और 20 मेरा मुनाफा, कल अगर महंगा हो गया कमोडिटीज़ के दाम, सीमेंट स्टील के दाम महंगे हो गए और 110 लग गया, तो आपका जो ये 20 का प्रॉफिट है वो 10 पे आ जाता है। तो ये सबसे बड़ा चैलेंज होता है infra सेक्टर में। सो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैंने सारे पॉइंट्स में कवर करता हूँ। तो इसलिए infra सेक्टर ये जो है रहता है ना, थोड़ा पीछे पड़ जाता है, थोड़ा क्या बहुत ही पीछे पड़ जाता है, क्योंकि मार्जिन के इशू हो जाते हैं। सो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। ऐसा नहीं कि ब्लाइंडली जाके बस मैंने निवेश कर दिया और बाद में आपको ये दिक्कतें आ सकती है, तो इसलिए ये प्रॉब्लम भी मैं आपको पहले से ही बता रहा हूँ। तो चलिए ठीक है, इतना तो पता चला कि infra सेक्टर के ऊपर अभी हम लोगों ने फोकस रखना है। एंड ये फोकस मतलब लंबी अवधि की बात हो रही है दोस्तों, 10 15 20 साल की बात हो रही है, राइट। एक जो बोलते हैं ना कि शॉर्ट टर्म वाला जो रहता है या फिर फटाफट पैसे जिसको चाहिए होते हैं वो कल के दिन की बात सोचेगा, दो दिन की बात सोचेगा। तो इतना शॉर्ट टर्म में कोई बड़ा पैसा नहीं बनता है। अगर आपको ब्रायन लारा जैसे 400 रन स्कोर करने हैं तो आपको टेस्ट मैच में ही वो पॉसिबल है, टी ट्वेंटी में तो होने वाला तो बिल्कुल भी नहीं है। तो ठीक है, अभी कौन कौन से STOCKS को हम लोगों ने स्टडी करना चाहिए तो वो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। And again clear cut disclaimer है दोस्तों, कोई यहाँ पे रिकमेंडेशन नहीं है कि आप ब्लाइंडली जाके इनको खरीदो बेचो, वो आपकी मर्जी है। बट उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा कि FREE Stock Market Classes इस चैनल पे विजिट करना और आज का वीडियो तो गलती से भी मिस मत करना, बहुत कुछ चीज़ें सीखने को मिलेगा दोस्तों आपको। हाँ वीडियो बड़ा है ताकि इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर किए, तो इस वीडियो का लिंक भी मैंने ऊपर आई बटन पे दिया है, ज़रूर इसको देख लेना, इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो ठीक है दोस्तों, वापस हम लोग आ चुके हैं हमारे टॉपिक के ऊपर। जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि यस, ये जो ऐसा सेक्टर है जहाँ पे रिस्क भी ज़्यादा है एंड रिवॉर्ड कंपैरेटिवली, कंपैरेटिवली हम लोग को कम भी देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो इसलिए इस सेक्टर से बहुत सारे लोग दूरी बना के भी यहाँ पे रखते हैं। बट सिर्फ एक ही एडवांटेज है कि india की ग्रोथ स्टोरी है, इसके चलते आप चाहो स्टडी करने के लिए, कभी अगर आपको लगता है कि infra को स्टडी करना चाहिए तो डेफिनेटली आप इन STOCKS को स्टडी कर सकते हो। तो चलिए कौन कौन से स्टॉक, तो देखिए infra की अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले तो स्टील सीमेंट ही हमारे दिमाग में आ जाता है। सो cement sector में देखा गया तो आपको पता ही है भयंकर कंपटीशन है एंड बहुत सारी चीज़ें भी गलत चलती रहती है, cartelisation and all that. But फिर भी अगर आपको इंटरेस्ट ही है कि सर हमें जाना ही है तो कौन सा स्टॉक, तो मल्टीपल टाइम्स बोल चुका हूँ, आदित्य बिरला ग्रुप का ज़बरदस्त कंपनी, राइट।
अल्ट्राटेक सीमेंट, इस कंपनी को आप चाहो तो स्टडी कर सकते हो। इसके अगर हम लोग पाँच साल की स्टोरी देखेंगे कितने रिटर्न है, 77% के रिटर्न। क्यों? क्योंकि जैसे मैंने कहा कि सेक्टर ही स्लो है, लो मार्जिन बनते हैं, बट स्टिल पाँच साल में 77% स्टिल देखा गया तो इतने भी बुरे नहीं है अगर आप इनके कॉम्पिटिटर को कंपेयर करोगे तो। तो सीमेंट के लिए चाहो तो इसको स्टडी कर सकते हो। नेक्स्ट बात करेंगे स्टील, मेटल, आयरन ऑर्स की बात करें, जिंक की बात करें, तो उसके हिसाब से एपीएल अपोलो ये वो कंपनी है दोस्तों जिसको आप अपने रडार के ऊपर रख सकते हो। मैं अगेन कह रहा हूँ दोस्तों ये रिकमेंडेशन नहीं है, वरना बहुत सारे लोगों को आदत होती है चलो मंडे को दिन जाके खरीद लेते और ट्यूसडे को चेक कर लेते कितना पैसा बना, तो ऐसा बिल्कुल भी करना नहीं है, लॉन्ग टर्म के हिसाब से सोचना है। तो उसके हिसाब से ये कंपनी भी बहुत बढ़िया है, चाहो तो रडार के ऊपर रख सकते हो। देन आप सब लोगों को पता है कि infra में बहुत सारा हम लोग को हैवी व्हीकल्स की भी रिक्वायरमेंट यहाँ पे रहती है, राइट। एंड इसके चलते आपको पता है मतलब infra के जो इक्विपमेंट वाले जो गाड़ियाँ होती है वो अलग टाइप के होती है, जैसे कि सीमेंट मिक्सर जैसी गाड़ियाँ आपको देखने को मिल जाएगी। तो infra में कौन सी ऐसी कंपनी जो व्हीकल्स प्रोवाइड करती है बेस्ट क्वालिटी के, तो वो है अशोक लेलैंड। बहुत ही उमदा कंपनी, बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है। 2014 से मैं इस कंपनी को यहाँ पे होल्ड कर रहा हूँ। बीच में 2018 में जो सरकार की रणनीति पॉलिसियाँ बदली थी, इसके चलते ज़बरदस्त इसकी ठुकाई हुई थी, पूरे इंटायर ऑटो सेक्टर की ठुकाई हुई थी। बट येस, india की ग्रोथ के हिसाब से अगर देखा गया तो ये कंपनी भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दे सकता है। अगेन यहाँ पे कमजोर रिटेल इन्वेस्टर की तरह नहीं सोचना है, अरे 145 का है इसलिए चलो इसको ही पिक कर लेते हैं, ऐसा बिल्कुल भी करना नहीं। प्राइसिंग का कोई संबंध यहाँ पे होता नहीं है। मिड कैप क्वालिटी की company, but yes long term के विजन की बात करें, india की स्टोरी की बात करें, अशोक लेलैंड में वो पोटेंशियल जरूर नजर आता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो रोड्स यहाँ पे बनना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड इसके चलते अगर देखा गया इंजीनियरिंग से रिलेटेड तो एच जी infra इंजीनियरिंग ये एक बहुत ही बहुत ही बहुत ही छोटी कंपनी है, मतलब सेक्टर सबसे पहले रिस्की, उसके ऊपर से ये कंपनी और भी ज़्यादा रिस्की, मतलब स्मॉल कैप कंपनी है। अभी एच जी infra की अगर मैं बात करूँ तो इसके पहले भी मैं वीडियो यहाँ पे बना चुका हूँ, इससे रिलेटेड मैंने स्टडी करने के लिए आपको कहा था। अगेन एंड अगेन मैं मल्टीपल टाइम आपको ये याद दिलाना चाहूँगा, कोई रिकमेंडेशन नहीं है। एंड हमेशा ऐसे रिस्की कंपनी में आपको पता ही है हम कौन सा फॉर्मूला फॉलो करते हैं, एस क्यू एस ए वाला फॉर्मूला, मतलब स्मॉल क्वांटिटी के साथ जाओ या फिर स्मॉल अमाउंट लगाओ अगर आप इंटरेस्टेड हो तो, क्योंकि इनमें रिस्क बहुत है ना। हाँ, अगर ये कंसिस्टेंटली अच्छा करने लग गए, नंबर्स इनके अच्छे आने लग गए, तो डेफिनेटली हमें आगे भी यहाँ पे बढ़ने का विचार करना चाहिए। सो इस कंपनी के नंबर भी अच्छे हैं, कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट्स भी अच्छे मिल रहे हैं एंड जो कंपनी का ओवरऑल अभी तक का जो परफॉर्मेंस है वो भी हम लोग को बढ़िया देखने को मिला है। सो लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत रिस्की है, मैं अगेन कहना चाहूँगा 20 30 40 परसेंट ईजिली इसमें वाइप आउट हो सकता है, नीचे आ सकता है। तो ऐसे हर एक छोटी छोटी बातें आप लोगों को यहाँ पे पता होनी चाहिए। देन अगर infra की बात करें तो दोस्तों तो डेफिनेटली इसमें रेलवे भी हम लोग को देखने को मिल जाता है। रेल infra के ऊपर भी आप फोकस रख सकते हो, जिसमें पॉपुलर कंपनी rvnl है। देन देखा गया तो आरकॉन इंटरनेशनल जैसी कंपनियां हैं। देन देखा गया तो आईआरएफसी, जो कि इन्हीं को, ये तो infra वाली कंपनी नहीं, बट येस रेलवे कंपनीज जो भी प्रोजेक्ट्स डेवलप करेगी यहाँ पे, तो इससे रिलेटेड फाइनेंस की जरूरत पड़ेगी तो आईआरएफसी जैसी कंपनीज की ही यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी, तो इनके ऊपर भी आप लोगों का फोकस यहाँ पे रहना चाहिए। देन अगर देखा गया तो कुछ अदर कंपनीज भी आपके सामने रखना चाहूँगा। अदर मतलब ये थोड़े से मतलब बहुत ही स्लो चलता है, उसमें से एक है लार्सन एंड टुब्रो। डेफिनेटली ये infra का किंग है, बट येस ये बहुत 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 स्लो चलता है। पाँच साल में रिटर्न्स देखिए 66 रिटर्न। अभी बहुत सारे लोग क्या करेंगे, ब्लाइंडली जाके निवेश करेंगे और बाद में बोलेंगे हम तो ट्रैप हो गए करके, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। ये कंपनी है फैंटेस्टिक बट स्लो चलती है। हाँ डेफिनेटली मेरे पास भी ये कंपनी छोटा सा ही हिस्सा है, ज़्यादा नहीं, बट येस बहुत अच्छे खासे प्रॉफिट इस कंपनी ने कमा के हमें यहाँ पे दिए हैं। देन अगर हम लोग बात करें तो अगर आप चाहो तो grindwell नॉर्टन जैसे एब्रेंसिव में भी काम करने वाली कंपनीज को भी अपने रडार के ऊपर यहाँ पे रख सकते हो। तो बेसिकली दोस्तों ओवरऑल कंक्लूजन क्या है कि Infrastructure ये जो सेक्टर है आने वाले समय में india अगर बढ़ेगा तो मतलब ये ये वाला पॉइंट याद रखना। चलो india का आय अगर हम लोग यहाँ पे बात करें एंड Infrastructure का आय, ये दोनों एक साथ हम लोग को ग्रो होते हुए देखने को मिलेंगे। सो, इसके लिए अगर आपको स्टडी करना है तो इन STOCKS को आप चाहो तो स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। सो, आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट्स में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे lectures मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे ताकि आप Share Market को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।